यूपी के रामपूर में पडोसी ने घर में घुसकर नाबालिक से दुशकर्म किया आपको बता दे कि वारदात के समय किशोरी घर में अकीली थी और उसके परिजन गौव में किसी रिष्टेदार के घर गए हुए थे वहीं दुशकर्म की वारदात को अंजाब दे कर आरोपी अपने साथियों के साथ मौके से फरार हो गया जिसके बाद पीडिता का परिजनों की तहरीर पर मामला दर्ज किया गया है और पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया है वहीं पुलिस आगी की कारवाई में जुट कर लिए और भी रखते पिसे का तौन रखतार किया और अनर भीक बादेती ने कि उसने हैं वहीं परुदू खार किया और अब जबने खुंपने दिरखते लिए होए है और अजाय है पर एक नाबालिक बच्ची के साथ दुश्कर्म की सूचना पुलीस को मिली है और इसमें पुलीस में तबकाल ही एक जो नामजद मुझे में उसे गरफतार किया है और इसमें पॉक्सो एक्ट में इसमें मुकदमा लेकर अगरिम कारवाई की जा रही है और इसमें की जा रहे हैं।